Hello and welcome friends, आज के इस वीडियो में cash in hand में जाकर के जब हम देखते हैं और हमारा cash जो है negative में show करता है तो उसका cash solution है कैसे उसे सही करें और दूसरी ये बात की जब हमारी audit होती है तो उससे में बहुत परिशानी बढ़ जाती है हम ऐसे तो entry करते जाते हैं, करते जाते हैं, entry हो भी जाती है टैली में लेकिन जब negative में show होने लगता है तो वो entry गलत हो जाती है फिर वो पकड़ में आ जाती है balance sheet में, तो balance sheet में कैसे उसको सही करेंगे, उसी की बात करेंगे, तो सबसे पहले क्या करना है आपको पुरानी entry जो हमने पिछले वीडियों बनाई थी, वो यहाँ पर है, और इसमें देखिए 8,35,9,945,945 पर से ये negative में show हो रहा है यही पिछले बार भी हो रहा था, ठीक है, अब इसको सही करने का तरीका क्या है, कैसे इसको सही करें, सही करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो यहां से cash in hand जो है, यहां पर red में show करेंगा आपको, यह देखना यह red में show करेंगा, और अगर delay breakup इस पर click करते हैं अब, तो यह पूरा का पूरा red में ही show कर रहा है, आप देख सकते हैं, ठीक है, यहां से बाहर आजाएगे, बाहर आने के बाद क्या करना है, वो date देख लिए जिस date पर entry हुई है, तो यह date देख सकते हैं आप, कुल मिला का सारी entry सितंबर में ही हुई है, ठीक है, और capital account जो receive कराया है हमने पैसा, वो भी हमने कब कराया है, सितंबर, दो सितंबर को, दो सितंबर 2020, तो यहां पर देखिए, छे लाक रुपए एक बाल रिसीब कराये गये थे, अब कितना कम पढ़ रहा है, यहां पर आठ करोड बतिस लाक, नो हजार नो सो एक ताली capital account का laser पहले से created होगा, यह रेखिए, C press कीजिए, और यहां पर आपको capital account मिल जाएगा, यह capital account ले लिजिए, ठीक है, और अब cash shortage है, 8 करोड बतिस लाक, तो यह मैं कर देता हूँ, 8 करोड तैंतिस लाक रुपए cash receive करा रहा हूँ, हमने cash receive करा दिया, ठीक है, अब current balance जो है, 90 पहजार, अंठाउन रुपए, 54 पैसे, यह extra हो गया, यह cash हम receive करा रहा है, ठीक है, date कौन, और यहां से, control A press करते हैं, तो यह cash receive हो गया हमारा, अब चलते हैं, वापिस balance sheet पर, ठीक है, B press करता हूँ, balance sheet पर आगे, और अब हमें यहां पर, दोनों side में, आप देख सकते हैं, enterprise किया, अब यहां पर जो cash, 8,32,77, यह negative में जो दिखाए दे रहा था, आप यह closing balance देखिए, 90,58 रुपए, 56 पैसे, यह जो है negative वाला cash हट गया है, तो इस तरह से करके आप सुधार कर सकते हैं, ठीक है, उमीद करता हूँ, बात आपके समझ में आ गई होगी, अगर कोई confusion फ फिर भी होती है, तो फूछ सकते हैं, thank you for watching this video.